हम पंजाब के बच्चे माओ के लालों हाथों में ए के फोर्टी सेवन अब नहीं देखना चाहते।
एक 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 बात मैं भी कह दूँ इनको।
जी।
हमारा मकसद पंजाब की अमन शांति होना चाहिए। हमारा मकसद कि दोबारा बहनों के सुहाग ना उजड़े, बच्चे यतीम ना हो, खून की नदियाँ ना बहे, ब्लू स्टार ऑपरेशन जैसा हादसा ना हो, चौरासी के दंगे जैसे पूरे हिंदुस्तान के हालात ना हो।
इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ खास मेहमान जुड़ रहे हैं और M.S. BITTA, अध्यक्ष all India anti terrorist front. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं शुरुआत M.S. BITTA साहब आपसे ही करना चाहूँगी। आपने अभी सुना होगा कि कैसे अब नेम गेम इस पूरे मामले पर शुरू हो गया है। अमृतपाल की गिरफ्तारी नहीं हुई है, लेकिन आम आदमी पार्टी अपनी सरकार की पीठ थपथपा रही है। आपकी नजर में यह सफलता है पंजाब सरकार की या विफलता है?
देखो मैडम, ना तो हम इस राजनीति में पढ़ना चाहते हैं, ना हमारा राजनीति से मतलब है, ठीक है ना। जिसने जो राजनीति करनी करे, जिसने मौके का फायदा लेके जो करना करे। हमसे आप क्लियर बात करें कि हालात क्या हैं। शशिकांत जी बैठे हैं, सीनियर पुलिस ऑफिसर रहे हैं, हमें वो पूछिए, हम उसका जवाब देंगे। हम इस गंदगी में पड़ने वाले नहीं, इनकी लड़ाई ये जाने, इनका काम जाने।
हम्म।
क्योंकि पंजाब के अंदर अगर आतंकवाद आया, पहले जो नहीं रखी गई वो हम राज गंदी राजनीतिक गलतियों से नहीं रखी गई। आज जो हम खमियाजा पंजाब के अंदर भुगत रहे हैं, छत्तीस हजार लोगों के शहीद होने के बाद, हजारों बहनों के सुहाग उजड़ने के बाद, खून की नदियाँ बहने के बाद, गाँव के गाँव खाली होने के बाद, ब्लू स्टार ऑपरेशन होने के बाद, चौरासी दंगे होने के बाद, हमारे अभी भी हमें होश नहीं आई। हम अभी भी खून के प्यासे हैं। ये खालिस्तानी लोग, हम राजनीति नहीं करते ना, ये हम इसके जिम्मेदार हैं राजनीतिक लोग। जब मौका आता है कुछ भी बोलना शुरू कर देते हैं। हमारा मकसद पंजाब की अमन शांति होना चाहिए। हमारा मकसद कि दोबारा बहनों के सुहाग ना उजड़े, बच्चे यतीम ना हो, खून की नदियाँ ना बहे, ब्लू स्टार ऑपरेशन जैसा हादसा ना हो, चौरासी के दंगे जैसे पूरे हिंदुस्तान के हालात ना हो। हम विक्टिम हैं। हमारा, हमने भी शरीरों पे बम खाए। कांग्रेस ने, बीजेपी ने, सीपीएम ने, सीपीआई ने, हर पॉलिटिकल पार्टी के लोगों ने मौत का कफन बाँध के लड़ाई लड़ी, शहादत दी, पर ये अभी तक मतलब नहीं निकाला गया कि आतंकवाद आया क्यों। एक काम खत्म हुआ, दूसरा शुरू, दूसरा खत्म हुआ, तीसरा शुरू। कितनी देर तक ये गंदगी चलती रहेगी? और आज लंदन तक हमारी एम्बेसी को घेर लिया, एक अमृतपाल के कारण घेर लिया गया वहाँ पे। क्यों आया अमृतपाल? कौन था उसके पीछे? आईएसआई से क्या संबंध थे?
हम्म।
कनाडा से किसने फंडिंग भेजी? ये बहुत बड़े प्रश्न और बहुत बड़े सवाल हैं। पंजाब के अंदर आतंकवाद समाप्त कैसे हुआ? लाए भी राजनीतिक लोगों की गलतियों से। जब ऑल पॉलिटिकल पार्टी एक मंच पे इकट्ठी हुई कि हमें कुर्सी नहीं चाहिए, हमें सत्ता नहीं चाहिए, हमने बहनों के सुहाग उजड़ने नहीं देने हैं, हमें भूखे नंगे पाकिस्तान में इस पंजाब को जाने नहीं देना है, हमें खालिस्तान बनने नहीं देना है।
जी।
हिंदुस्तान अखंड भारत है, पंजाब हिंदुस्तान का हिस्सा रहेगा। तब जाके आतंकवाद थमा, तब जाके आया। ये लोग छत्तीस हजार लोगों का खून पीने के बाद फिर नया मुद्दा, कभी सिंधु बॉर्डर के ऊपर तलबानियों की तरह काट देते हैं किसी व्यक्ति को, कभी चंडीगढ़ के अंदर मौत के सौदागर हमारे लोगों पे हमला करने वाले, चीफ मिनिस्टर पे हमला करने वाले, मेरे पे हमला करने वाले, छत्तीस हजार लोगों को शहीद करने वाले, उनको छुड़ाने के लिए इज्जत से कहते बंदी सिख, और पुलिस जाती है, पुलिस के ऊपर घोड़े लेके हमला कर देते हैं।
हम्म। जी।
और उसके बाद ये Amritpal अजनाला थाने के अंदर गुरु ग्रंथ साहब, हमारे सबसे बड़े गुरु, उनको लेकर के एक व्यक्ति को छुड़ाने के लिए थाने के अंदर चले जाते, जहाँ शराब होती है, जहाँ नार्को टेररिज्म होता है, जहाँ हवालाते गंदगी है, जहाँ क्रिमिनल लोग पकड़े जाते हैं, उनको ढाल बना के चले जाते हैं। और आज ये हालत आ गई कि आज ओबीसी का एक एमएलए हैदराबाद के अंदर आज सिख कौम के ऊपर इन लोगों की गलतियों से, अमृतपाल जैसे लोगों की गलतियों से कहा कि सिख कौम कभी हमारे जूते साफ करती थी। ये हालत इन लुच्चे लफंगों ने, बदमाशों ने हमारे कौम की ये हालत को कर दिया।
ठीक।
और हम राजनीतिक लड़ाइयों में पड़ गए, तू बुरा तू बुरा, मैं अच्छा तू बुरा। अरे कौन बुरा कौन अच्छा।
ठीक है, मैं मैं इसी पर, क्योंकि ये सवाल बहुत गंभीर है बिट्टा साहब जो आपने खड़े किए हैं, और इस राजनीति को लेकर ही आज हमारा प्रश्न भी है कि जब बात देश की सुरक्षा का है, जब बात देश के आंतरिक सुरक्षा का है, उस वक्त ये क्रेडिट लेने की जो होड़ है वो क्यों छिड़ हुई है? बिट्टा साहब, आपने एक एक करके सभी की बातें सुनी। एक तरफ एक पक्ष है जो कह रहा है कार्रवाई होनी चाहिए, ये डिलेड कार्रवाई है। एक तरफ एक पक्ष है जो ये भी कह रहा है कि देखिए अगर एनकाउंटर हो गया तो हालात बहुत सेंसिटिव हो जाएँगे। तो हाथ पर हाथ धरे बैठे रहना ही क्या इसका सोल्यूशन है इस पूरी समस्या का?
आपने बड़ी अच्छी बात की कि इसका सोल्यूशन, और मैंने आपको प्राची जी मैंने पहले कह दिया था, तू तू मैं मैं में शुरुआत हुई और तू तू मैं मैं में खत्म हो जाएगी।
हम्म।
शशिकांत जी आपके सामने हैं, ये एक वो किताब है पंजाब की, पॉलिटिशियनों की वो किताब, क्रिमिनल लोगों की वो खिलाफ किताब, आतंकवाद के खिलाफ वो किताब है, इंटेलिजेंस में रहे हैं, सुरक्षा में रहे हैं। और और बता दूँ, नार्को टेररिज्म पंजाब के अंदर अगर किसी ने आवाज उठाई जो पंजाब की जवानी बर्बाद हो रही पाकिस्तान की तरफ से, ये वो लोग हैं जिन्होंने वहाँ से बड़े-बड़े पॉलिटिशियनों के नकाबों को नंगा किया, खोला, उनका चिट्ठा खोला।
मैं फिर कहूँ, हम पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहते। हम गंदी राजनीति का शिकार हुए हैं पंजाब के अंदर। हमने आज नहीं तो कल इस दुनिया से चले जाना है। हमने अपने भाई बहन दोस्त सुरक्षा कर्मचारी शहीद होते हुए देखे हैं। एक उन्नीस वो थी जब हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हुआ। एक उन्नीस मैंने अपने बचपन पे वो देखी जब गाँव के गाली सेकुलर सिखों के और हिंदू समाज के गाँव के गाँव खाली करा दिए। माँ कहाँ, पिता कहाँ, बच्चे कहाँ, भाई कहाँ, बिछड़ गए सब लोग। हमको कोई सोच नहीं। हम अभी भी उस राजनीति पे लगे हुए हैं। हम लाशों की राजनीति में लगे हुए हैं। हम वो वक्त देखा है अजनाला के अंदर, जहाँ एक बस के अंदर सिख भाइयों को छोड़ दिया गया और हिंदू भाइयों को लाइन में खड़ा करके गोलियों का निशाना बना दिया गया और बेटे बकरियों की तरह खून बहता हुआ उस पुलिस स्टेशन पे मैंने देखा है। क्या आज उन लोगों का ज़िक्र करने वाला है? एक दूसरे को ऊँचा नीचा दिखाते दिखाते माऊ के लाल आतंकवादी बना दिए, पंजाब बर्बाद कर दिया। अब फिर पंजाब बर्बाद करने में लगे हुए हम सब। हम क्यों पॉलिटिक्स दूर हुए? हमने अपने मिशन को पूरा किया, हमने शरीरों पे बम खाइए, छोड़ दिया, अमन शांति को लेके पूरे देश में लगेंगे। हमसे गंदी राजनीति नहीं होती, हम पाप नहीं करना चाहते। जो लोग शहीद हो गए पंजाब के अंदर, उनकी रूह के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहते, उनके परिवारों के साथ धोखा नहीं करना चाहते। क्या है पंजाब? कहा काबुल कंधार तक पंजाब था, लाहौर तक पंजाब था, कहा पंजाब गंगानगर तक था, कहा पंजाब जम्मू का हिस्सा था, कहा पंजाब दिल्ली तक था, कहा पंजाब हरियाणा हिमाचल तक था। इतना सा पंजाब रह गया और वो भी पंजाब में रहना नहीं आता। कहते हम खालिस्तान बनाएँगे, तीन घंटे में पंजाब खालिस्तान खत्म हो जाएगा। मुद्दों से भटकते जा रहे हम अभी भी। याद रखिए प्राची जी, ये वक्त बड़ा खतरनाक है। अगर अब भी हम राजनीति करते रहे तो याद रखना, ये पंजाब को कोई बचा नहीं पाएगा, कोई नहीं बचा पाएगा पंजाब को। मेरी हाथ जोड़ के राजनीतिक पार्टियों से सिर झुका के अपील है, आँखों में आँसू हैं, शरीरों पे दर्दें होती हैं, पर वो दर्दें बम्बों से कभी दुखती नहीं। दर्दें तब होती हैं जब अल्ले जख्मों पे नमक छिन करके खालिस्तान के नारे लगते हैं और फिर खालिस्तानों के नारे के ऊपर धर्म की ठेकेदारी होती है और गंदी राजनीति का नंगा नाच होता है, फिर हमारे जख्मों पे दर्द होता है।
हम्म।
हाथ जोड़ के निवेदन है, आज नहीं तो कल जाना है। खूब पैसा कमाया हम पॉलिटिशियनों ने पंजाब को, नोच नोच के खाया पंजाब को।
पाँच दरियाओं की मिट्टी बेगुनाह लोगों का कत्लेआम होने के बाद हमने लूट लूट के कर दी, विदेशों में कारोबार कर लिए। अभी भी हम सुधरे नहीं, वही के वही खड़े हैं।
हम्म।
मुझे माफ कीजिए प्राची जी, मैं क्षमा चाहता हूं, मैं इस चैनल से हट रहा हूं। ये तू तू मैं मैं में इनको कराइए, हमने अपने विचार करने थे कर दिए। वंदे मातरम, जय हिंद। हम और बर्दाश्त नहीं कर सकते, हमारे अंदर रहम नहीं है, हम तरस वाले इंसान नहीं है, हमारे शरीर ऐसे हो चुके हैं।
हम्म।
गेंडा है ना गेंडा, उसको गोलियां मारोगे ना उसके ऊपर असर नहीं होता, पर हमारे शरीर ही उनसे ऊपर हो गए। मेरी हाथ जोड़ के मैं तो मैं सबसे क्षमा करता हूं। वंदे मातरम, जय।
बिल्कुल बिट्टा जी, देखिए सियासत पर हम आपसे बात नहीं करेंगे, मुझे तो
नहीं और
एक एक
पंजाब के बारे में आपसे
नहीं नहीं बहन जी,
एक एक छोटा सा
बात करनी है। मैं तो सर रिक्वेस्ट
बहन जी हम क्यों करें जब हमने
स्टेटमेंट सुनते जाना बिट्टा
करूंगी आपसे।
हम
जी, आप भी
जी जी
हमसे नहीं सुना जाता, हम
आप भी
जी जी
ये कहानियां नहीं सुनना चाहते।
सुनते जाना। प्राची जी, प्राची जी, एक एक एक
हम्म
हम पंजाब के बच्चे माओ के लालों हाथों में ए के फोर्टी सेवन अब नहीं देखना चाहते।
एक बात मैं भी कह दूं इनको।
जी।
जो ए के फोर्टी सेवन पकड़ी थी क्या वो पाकिस्तान से थे?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिट्टा, बिट्टा जी आप भी सुनते जाइए, एक छोटी सी बात, एक छोटी सी बात सुनते जाना।
वो हमारे भाई बहन थे, वो हमारे भाई बहन थे, उनके हाथ में ए के फोर्टी सेवन किसने पकड़ाई? ये भावुक भाषणों ने पकड़ाई। और अब ए के फोर्टी सेवन ये अमृतपाल जैसे लोग फिर पकड़ाने आ गए। चालीस साल के बाद हमने क्या सीखा? छत्तीस हजार लोगों का खून पीने के बाद अब भी हम खून के प्यासे हैं। पांच साल में छत्तीस हजार लोगों का खून पिया, उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम हुआ, अस्सी सत्तर परसेंट सिख भाइयों का कत्लेआम हुआ।
हम्म।
कभी सोच के देखा? नौ मास का रिश्ता हिंदू सिख, रोटी बेटी का रिश्ता हिंदू सिख, हमारी बेटियां उनकी बेटियां, घरों में शादियां, तो बीच में दीवार क्यों?
बिल, बिल, बिल्कुल बिल्कुल बिट्टा जी, सभी सभी एक जैसे थे।
और नारे क्या लगते हैं?
मैं तो
गीता
रुकिए अमरजीत सिंह, रुकिए,
छोटी सी दो लाइनें
ज्ञान बुलाना होगा,
मैं आऊंगी आपके पास, रुकिए बात
बोलूंगा।
खालिस्तान बनाना होगा।
करने दीजिए पहले एक मेहमान।
देखो एक
ਲੱਗੀ ਨਜ਼ਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਉਤਾਰੋ, ਲੱਗੀ ਨਜ਼ਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਉਤਾਰੋ, ਲੈ ਕੇ ਮਿਰਚਾਂ ਕੌੜੀਆਂ ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਵਾਰੋ, ਸਿਰ ਤੋਂ ਵਾਰ ਕੇ ਕੌੜੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਸਾੜੋ, ਲੱਗੀ ਨਜ਼ਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਉਤਾਰੋ।
रुकिए रुकिए अमरजीत सिंह जी,
ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਦਾ ਭਾਰਤ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ 1947 ਉਦੋਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਜ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਥੋੜੀ ਲੱਗੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ।
जवाब देने दीजिए। यही तो कह रहे हैं बिट्टा जी कि आप सबको समझना होगा कि राजनीति को छोड़कर पंजाब को बचा लीजिए।
10
आंखों में आंसू है उनके जब पंजाब की बात हो रही है तो।
ਪ੍ਰਾਚੀ ਜੀ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਚੀ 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 ਜੀ
बीच में एक सेकंड रुकिए, बात कंप्लीट करने दीजिए, फिर आप ही के पास आ रही हूं। रुकिए रुकिए M.S. BITTA साहब, अमरजीत सिंह तो कहानी अब फिर से बता रहे हैं कि देखिए कितना कितनी मोहब्बत है पंजाब में, उसके बावजूद भी अमृतपाल जैसा शख्स पनपा ना, बड़ा तो हुआ ना।
बिल्कुल है,
अब ऐसा है, आज आप अगर अपने चैनलों में देखेंगे, सब चैनल देखिए,
बिल्कुल।
हम्म।
एक भी सरदार मेरा भाई जो रोज चैनलों पे रुमाल निकाल के आते थे ना, आज दिखाई नहीं देगा। ये भी इसको सोचिए, इसको रिसर्च कीजिए, कहां चले गए सब पॉलिटिकल पार्टियों के, कहां चले गए आम, कहां चले गए? इतनी हिंदुस्तान में गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है, वो क्यों ना सामने आए? आप बोलेंगे, शशिकांत जी बोलेंगे, कोई हिंदू भाई बोलेगा, किसी पार्टी कहेंगे तो फिरका प्रस्त है। हमारे जैसे लोग क्यों ना बोले? क्यों ना बोले पगड़ी वाले लोग? हम ये कहें हम इनके साथ नहीं, नहीं, ये भी देश के साथ धोखा है। खुल करके सामने आए, सिख भाई आए आपके चैनलों में, हम खालिस्तान नहीं चाहते हैं, खालिस्तान मांगने वालों के खिलाफ हैं। हम भूखे नंगे पाकिस्तान से नहीं मिलना चाहते। हम दुनिया में, हिंदुस्तान में जितने भी सिख हैं, हम खुश हैं, हम इन देशद्रोहियों के खिलाफ हैं। मैं दावा करता हूं आपके चैनल में कभी हमें आने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
बिट्टा जी बिट्टा जी।
हिंदुस्तान से गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटियों में सिख कौम बैठे तो अरदास करे, प्रेस को बुलाए और आवाज दे। क्या कहीं आवाज उठती है क्या? क्या 26 जनवरी को तिरंगे झंडे का अपमान हुआ?
ठीक। हम्म।
तिरंगा झंडा हिंदू का था, सिख का था? नहीं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों का तिरंगा झंडा था और पहला झंडा था आजादी का,
ठीक है।
हाँ नहीं बिट्टा साहब
जहां बाबा साहब अंबेडकर, जहां सरदार
हम्म।
बिट्टा साहब था का मतलब आप कहते हैं, आपका
पटेल, जहां लाल बहादुर शास्त्री थे, वो
बिल्कुल, देखिए यही
कहने का मतलब है कि पहले था अब नहीं
तिरंगे झंडे का अपमान हुआ? हुआ?
इसी मुद्दे पर इसी
है।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून से बना तिरंगा झंडा था। है, जितनी देर तक दुनिया रहेगी जिधर रहेगा, उसका 26 जनवरी को अपमान हुआ। सिख समाज के अंदर पूरी गुरुद्वारा कमेटी पूरे हिंदुस्तान की क्यों सामने नहीं आया? ये आपसे सवाल नहीं है, पूरे हिंदुस्तान की गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी सिख संस्थाओं को सवाल है।
किस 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 किसने कहा किसने कहा कि तिरंगे का अपमान हुआ है?
आप गलत तरफ ले जा रहे हैं, आप गलत तरफ ले जा रहे हैं।
किसने कहा कि तिरंगे का अपमान हुआ है या किसी ने किया है?
मेरा सवाल आपसे नहीं है, मेरा सवाल अपनों से है। वो सामने क्यों ना आए? हम पॉलिटिशियन रोज आके तू तू मैं मैं क्यों क्यों ना
ठीक।
हम हम लोग
हम्म।
क्यों करे, वो क्या ना
हम लोग
अब
कहे ये
बिट्टा भाई साहब मेरी
अमरजीत सिंह जी, आप
अमृतपाल गलत था या
मेरी
अननेसेसरी किसी शब्द को
खालिस्तानी
रिक्वेस्ट है कि कब?
पकड़कर
गलत था।
मैं वही कहूंगा, बिट्टा जी ने जो बात की, पॉलिटिक्स ना करें, हम लोग तू तू मैं मैं ना करें। ये जो गंभीर सवाल है कि क्या हुआ, इसको किस प्रकार से रोकना चाहिए और आगे इस तरह की जो घटनाएं होती हैं उनका फिर से रेपिटेशन ना हो, इसको रोकने के लिए क्या करना चाहिए।
जी।
That is the question. Thank you.
चलिए मेरे।